Hello friends welcome to MathsInDepth. दोस्तों Catalan number की प्रीवियस सीरीज में हमने देखा कि कैसे काउंटिंग के बहुत सारे problems Catalan number के जरिए सॉल्व किए जा सकते हैं। और जाते थे मैंने आपको बताया था कि अगले वीडियो लेक्चर में हम थोड़े COMPUTER SCIENCE के problems देखेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो लेक्चर में स्पेशली मैं डिस्कस करूंगा कि कैसे बाइनरी ट्री का जो काउंट है वो हम Catalan number से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम कुछ एग्जाम्पल के जरिए पहले समझेंगे कि बाइनरी ट्री कैसे काउंट किया जाता है और देन हम लोग देखेंगे कि क्यों Catalan number के साथ ये एसोसिएटेड है। तो जस्ट जैसे अगर सपोज मेरे पास दो नोड है तो उसके साथ कितने हम बाइनरी ट्रीज बना सकते हैं?
दो।
दो बना सकते हैं। एक टोटली लेफ्ट स्क्यूड होगा या तो एक टोटली राइट स्क्यूड होगा, राइट। जैसे अगर मेरे पास दो नोड है तो एक इस तरह का ट्री बनेगा और एक इस तरह का ट्री बनेगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर ये बताना चाहूँगा कि ये जो काउंटिंग का प्रॉब्लम है बाइनरी ट्रीज का, ये रिलेटेड है पैरेंथेसिस के प्रॉब्लम के साथ। तो अगर आप सबको इन ऑर्डर ट्रैवर्सल पता होगा, अब जिसको नहीं पता इन ऑर्डर ट्रैवर्सल तो वो थोड़ा सा वेट कर सकते हैं। इसके बाद मैं एक और मेथड बताऊंगा जिसके जरिए हम बाइनरी ट्री को काउंट कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर मैं इन ऑर्डर ट्रैवर्सल अप्लाई करूँ तो इन ऑर्डर ट्रैवर्सल में बेसिकली क्या होता है, आपको पहले लेफ्ट चाइल्ड विजिट करना होता है, देन उस नोड को प्रिंट करना होता है, देन राइट चाइल्ड विजिट करना होता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा इस एल्गोरिथम में मैं मॉडिफिकेशन करूंगा। जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आपको इन ऑर्डर ट्रैवर्सल अप्लाई करना है तो सिंपली आपको क्या करना है, हर एक नोड पे एल वी आर लिख दीजिए। अब इसको अप्लाई कैसे करेंगे ये मैं आपको बताऊंगा। तो हर एक नोड पे मैं यहाँ पर L V R L V R लिख दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान ये रखना है कि जब किसी नोड को हम पहली बार किसी नोड पे जाएंगे तो हमें ओपनिंग ब्रैकेट करना है, और जब हम लोग विजिट परफॉर्म करेंगे तो हमें क्लोजिंग ब्रैकेट परफॉर्म करना है, ठीक है। परफॉर्म मतलब प्रिंट करना है, ठीक है। सो यहाँ पर जैसे फॉर एग्जांपल सबसे पहले मैं इस नोड पे गया और मुझे ये प्रॉपर्टी अप्लाई करनी है, क्या, इन ऑर्डर की प्रॉपर्टी एल वी आर, ठीक है। तो अगर मैं इस नोड पे विजिट किया तो मैं सबसे पहले क्या प्रिंट करूंगा, opening bracket, okay, and then इसके लेफ्ट चाइल्ड को विजिट करना, लेकिन इसका लेफ्ट तो कुछ है ही नहीं, देन ये एल क्या हो जाएगा, काम नहीं करेगा, ठीक है। फिर हम लोग को क्या करना है, विजिट। तो विजिट का मतलब क्या बताया मैंने, क्लोजिंग ब्रैकेट प्रिंट करना।
क्लोजिंग।
तो हम लोग क्या प्रिंट करेंगे, क्लोजिंग ब्रैकेट। फिर क्या लिखा गया है, राइट, ठीक है। तो राइट चाइल्ड में आएंगे हम लोग, यहाँ आ जाएंगे। अब इस नोड पे हम पहली बार आ रहे हैं तो we have to print opening bracket. अब ओपनिंग ब्रैकेट का क्या यहाँ परफॉर्म करना है, एल वी आर। मतलब हर एक नोड पे आके पहले ओपनिंग ब्रैकेट प्रिंट करना है, then we have to perform L V R. तो एल मतलब लेफ्ट चाइल्ड वेट का, पर लेफ्ट कोई है ही नहीं, राइट। फिर वी हैव टू क्या, विजिट। विजिट का मतलब क्या पता है, क्लोजिंग ब्रैकेट।
क्लोजिंग।
ये छोटा सा बस मॉडिफिकेशन है, इन ऑर्डर ही परफॉर्म कर रहे हैं। विजिट पे क्लोजिंग ब्रैकेट और पहली बार गए तो ओपनिंग ब्रैकेट। फिर राइट चाइल्ड भी इसका नहीं है तो ये आर भी क्या हो जाएगा, नहीं कुछ मतलब नहीं इसका, ठीक है।
कैंसिल।
तो ये आप पैटर्न देख रहे हैं, मतलब अगर मेरे पास ओपनिंग और क्लोजिंग पैरेंथेसिस हो तो उसको हम कैसे अरेंज कर सकते हैं, राइट। कितने ओपनिंग पैरेंथेसिस है, दो, और नोड भी कितने हैं, अच्छा इससे देखते हैं, ठीक है।
दो।
तो अगर ये वाले पे मैं अप्लाई करूँ यही कंसेप्ट, तो इस नोड पे मैं सबसे पहले जाऊंगा तो क्या प्रिंट करूंगा, Opening bracket then we have to perform L V R तो अगर मैंने एल बोला मतलब लेफ़्ट साइड की तरफ़ अब इसके बाद मैं पहली बार इसके पास पहुँचा तो we have to print what opening bracket अब लेफ़्ट में से कुछ है नहीं।
हम्म।
फिर विज़िट विज़िट मतलब क्लोजिंग ब्रैकेट फिर राइट में भी कुछ नहीं है तो वापस लौटना पड़ेगा।
क्लोजिंग पेरेंट के विज़िट क्लोजिंग
तो क्या आएगा यहाँ पे? विज़िट विज़िट मतलब क्लोजिंग ब्रैकेट फिर राइट में कुछ नहीं है। तो अगर आपको याद होगा अगर मेरे पास दो ओपनिंग ब्रैकेट हो और दो क्लोजिंग ब्रैकेट हो तो यही दो तरीके थे अरेंज करने के।
हम्म।
राइट यानी जो पैरेंथेसिस का प्रॉब्लम था it is equal to number of binary trees मतलब दो अगर मेरे पास pair of opening and closing bracket हो तो उसके जितने अरेंजमेंट पॉसिबल है उतने ही बाइनरी ट्री पॉसिबल है दो नोड के साथ। वैसे अगर मेरे पास तीन ओपनिंग ब्रैकेट और क्लोजिंग ब्रैकेट हो तो यहाँ पर मेरे पास कितने तरीके से मैं उसको अरेंज कर सकता हूँ? आई थिंक वो पाँच था। तो उतने ही बाइनरी ट्रीज पॉसिबल होंगे। क्यों? क्योंकि मैं इस प्रॉब्लम को और उस प्रॉब्लम को वन टू वन मैप कर सकता हूँ। Right one to one and onto मतलब ये बाइजेक्शन है। बाइजेक्शन है मतलब जितने पैरेंथेसिस के पॉसिबिलिटीज होंगे उतनी बाइनरी ट्री की पॉसिबिलिटीज होगी। राइट तो ये इसके ज़रिए प्रूव हो जाता है कि जो Catalan number का लॉजिक था वो बाइनरी ट्री के काउंट में भी अप्लाई होता है। क्योंकि मैं मेरे पास एक मेथड है जिसके ज़रिए मैं ये दोनों प्रॉब्लम को one to one and onto तरीके से मैप कर सकता हूँ राइट मतलब अगर इसको इसको जितने काउंट रहेंगे उतने काउंट उसके उतने रहेंगे ठीक है? लेकिन क्या कोई और दूसरा तरीका है क्या? तो उस तरीके को इस वीडियो में हम लोग बताने वाले हैं। इसका नाम है recurrence relation for Catalan number ठीक है? तो ये जो Catalan number का लॉजिक है जो फॉर्मूला हमने देखा था उसका रिकरेंस रिलेशन इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। और हम देखेंगे फिर उन प्रॉब्लम्स को जहाँ पर वो कंसेप्ट हम लोग अप्लाई कर सकते हैं। इवन आप सबका ये होमवर्क रहेगा अगर आपने प्रीवियस लेक्चर देखा हुआ है तो आप इस रिकरेंस रिलेशन को ट्राई कर सकते हैं उस प्रीवियस सारे प्रॉब्लम्स में ठीक है? सो रिकरेंस रिलेशन को देखने के लिए हम लोग फिर से जो है पहले ड्रॉ करेंगे कि एक नोड दो नोड तीन नोड से कित कौन कौन से स्ट्रक्चर पॉसिबल है। फिर हम वो पैटर्न को ऑब्जर्व करेंगे जिसके ज़रिए हम लोग रिकरेंस रिलेशन डिराइव करेंगे ठीक है? तो अगर मेरे पास सपोज़ यहाँ पर एक नोड है सिर्फ़ ठीक है? तो उससे हम कितने बाइनरी ट्रीज बना सकते हैं? सिर्फ़ एक बना सकते हैं राइट वो कुछ तरह का दिखेगा कुछ इस तरह एक सिंगल नोड राइट अगर मेरे पास दो नोड है तो उसके साथ हम लोग ऐसे बाइनरी ट्री बना सकते हैं एक टोटली राइट स्क्यूड और एक टोटली लेफ़्ट स्क्यूड राइट और अगर मेरे पास तीन नोड है तो उसके मेरे पास तीन पॉसिबिलिटी होगी। देखो रूट नोड तो बनाना ही है है ना?
हम्म।
तो एक ये होगा अगर रूट नोड मैंने यूज़ कर लिया तो बचे दो नोड क्योंकि तीन नोड यूज़ करने है ना? यहाँ पर एन इक्वल्स टू वन है ठीक है? यहाँ पे नंबर ऑफ़ नोड्स टू है। अब मेरे पास नंबर ऑफ़ नोड्स कितने हैं? थ्री है। तो एक नोड मैंने यूज़ कर लिया बता बचे कितने? दो नोड। अब दो नोड को अरेंज करने के लिए मेरे पास क्या क्या पॉसिबिलिटीज है? या तो मैं लेफ़्ट साइड ज़ीरो नोड दूँ और राइट साइड जो है मैं कितने नोड दूँ?
दो।
दो नोड। लेकिन क्वेश्चन ये है कि अगर मैं राइट साइड दो नोड देता हूँ तो वो दो नोड से मैं कौन कौन से स्ट्रक्चर बना सकता हूँ? आंसर है ये ये जो था। कैसे? देखो ऐसा कुछ कि ये वाला स्ट्रक्चर अगर मैं यहाँ पे अटैच कर दूँ तो कुछ इस तरह बनेगा और अगर ये वाला स्ट्रक्चर यहाँ पे अटैच कर दूँ तो ये कुछ किस तरह बनेगा? इस तरह बनेगा राइट तो मैं कह सकता हूँ कि अगर मैं रूट नोड को फिक्स करूँ तो ये जो केस है इसमें कितने स्ट्रक्चर पॉसिबल है? दो। तो उसको मैं कुछ इस तरह कह सकता हूँ कि सपोज़ इसको मैं कहता हूँ सी वन पहले केस को कि number of binary trees possible with one node इसको मैं कहता हूँ C two number of binary trees possible with two nodes और ये जो सी थ्री है इसमें ये जो केस है कह सकता हूँ यहाँ पर कितने स्ट्रक्चर पॉसिबल है सी टू और यहाँ पे कितने पॉसिबल है?
सी
सी ज़ीरो सी ज़ीरो मतलब वन यहाँ पे मिलेगा मतलब number of binary trees with zero nodes answer है नल वो भी एक पॉसिबिलिटी है राइट अब दूसरा केस क्या होगा?
सी ज़ीरो
ये तो केस वन हुआ राइट तो मुझे क्या करना पड़ेगा? लेफ़्ट साइड और राइट साइड जो पॉसिबिलिटी उनको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। मल्टीप्लीकेशन रूल ऑफ़ काउंटिंग तो मैं कह सकता हूँ ये फ़र्स्ट केस में टोटल कितने binary ट्रीज पॉसिबल थे? C two into C naught या C naught into C two right so अब यहाँ पर ये पहला केस था। दूसरा केस क्या है कि रूट नोड को फिक्स करो। बचे दो नोड है तो लेफ़्ट साइड एक नोड दो राइट साइड एक नोड दो।
एक।
तो इसमें एक ही पॉसिबिलिटी हो सकती है, आगे कुछ अरेंज नहीं कर सकता, क्योंकि एक एक नोड ही है।
हाँ।
तो मैं कह सकता हूँ ये सी वन और ये क्या है?
सी वन
तो C one into C one number of binary trees are possible मतलब वन इंटू वन वन अब तीसरी पॉसिबिलिटी क्या है कि मैं इस तरफ़ दो नोड रखूँ और इस तरफ़ ज़ीरो नोड रखूँ। तो ज़ीरो नोड रखा तो कितने binary ट्रीज पॉसिबल होंगे? सी नॉट और दो नोड रखा तो कितने होंगे? सी टू कौन से? यही दो। यहाँ पे अटैच कर दो। तो कितने binary ट्रीज पॉसिबल होंगे? C two into C naught तो टोटल binary ट्रीज कितने पॉसिबल है?
C naught
दो प्लस एक प्लस दो। टोटल कितना? पाँच। ठीक है? वही Catalan number sequence one two five ठीक है? तो मैं इसकी फॉर्मूला क्या बना सकता हूँ? यस तो number of binary trees possible with three nodes is C three is equal तो देखो पहला केस क्या है? C naught into C two देखो यहाँ पे थ्री है तो यहाँ पे क्या है? टू फिर अगले में क्या होगा? ये ज़ीरो को एक से बढ़ा दो। मतलब देखो ये जो है, और इसको एक से डिक्रीज कर दो। समझ गए? फिर देखो नेक्स्ट क्या है? टू देन ज़ीरो तो इसको एक और बढ़ा दो मतलब सी टू और इसको एक क्या कर दो?
डिक्रीज
डिक्रीज कर दो। तो पैटर्न दिख रहा है? तो एक और एग्जांपल के ज़रिए समझते हैं मतलब चार नोड के लिए देखते हैं। तो अगर मेरे पास एन इक्वल्स टू फोर है तो कितने binary ट्रीज पॉसिबल है? तो आंसर है रूट नोड ले लो, इस तरफ़ ज़ीरो नोड रखो, और इस तरफ़ कितने रखो? तीन।
तीन।
तो तीन नोड से जितने भी स्ट्रक्चर थे, सब यहाँ अटैच कर दो, वो सारे binary ट्रीज पॉसिबल है।
हाँ।
तो उसको मैं लिख सकता हूँ सी थ्री उसका काउंट मतलब सी थ्री रहेगा, और इसका काउंट कितना रहेगा?
हम्म। हाँ। सी नॉट
राइट फिर और क्या पॉसिबिलिटी है? यहाँ पर मैं एक रखूँ, और यहाँ पे कितना रखूँ?
दो।
दो रखूँ।
हम्म।
करेक्ट तो ये क्या होगा? सी वन ये क्या होगा? सी टू समझ गए?
C two
और इसके बाद क्या होगा? यहाँ पर दो, और यहाँ पर क्या?
two one
एक।
हम्म।
और नेक्स्ट में क्या होगा? यहाँ पर तीन, और यहाँ पर क्या?
Zero
ज़ीरो। तो इसको लिख सकते हैं C two into C one इसको लिख सकते हैं C three into C तो यहाँ पर जो सी फोर की फॉर्मूला बनी, वो क्या बनी?
C three into C naught
ये C four is equal to C naught into C three plus C one into C two plus C two into C one plus C three into C naught तो क्या मैं एक जनरलाइज फॉर्मूला लिख सकता हूँ? देखो, पहले मैंने ये प्रूव करके बता दिया कि पैरेंथेसिस का प्रॉब्लम इससे वन टू वन मैपिंग में है ना? मतलब वो जो सी एन की फॉर्मूला थी one upon n plus one two n C n वो फॉर्मूला जो है, वो यहाँ अप्लाई हो रही है। फिर मैंने बताया कि उसी फॉर्मूला के लिए एक ऐसा रिकरेंस रिलेशन भी बन सकता है।
हम्म।
तो मैं क्या कह सकता हूँ, ये रिकरेंस रिलेशन Catalan number का ही है।
हाँ।
क्योंकि इसके लिए मैं अगर रिकरेंस रिलेशन निकाला और इसकी फॉर्मूला मुझे पहले से पता है कि वो यहाँ पे अप्लाई हो रहा है तो मैं कह सकता हूँ कि ये जो रिकरेंस रिलेशन अगर इसको मैं जनरलाइज करूँ तो मैं कह सकता हूँ C n is equal to देखो यहाँ पे फोर था तो यहाँ पे क्या है? थ्री तो मैं कह सकता हूँ C naught C n minus one फिर नेक्स्ट क्या होगा, ये एक से बढ़ेगा और ये एक से घटेगा। जैसे यहाँ थ्री था तो यहाँ टू हो गया और ये ज़ीरो था तो वन हो गया राइट और ये सीरीज़ इस तरह क्या हो जाएगी? चलते जाएगी, है ना?
तेरे
कब तक? जब तक ये हो जाएगी सी एन माइनस वन और ये सी नॉट तो यही जो है रिकरेंस रिलेशन, इसका आंसर क्या है?
minus one C zero
One upon n plus one two n बहुत लोग इसी को ऐसा लिखते हैं, ओके, एक्सटेंडेड बाइनोमियल कोएफिशिएंट हमने देखा था, राइट।
Two N C N.
तो इसके जरिए दोस्तों हमने बताया कि क्या है रिकरेंस रिलेशन Catalan number की, राइट। अब हम लोग कुछ उन problems को देखेंगे जो एक्चुअली में इसी प्रॉब्लम के साथ रिलेटेड है। तो सबसे पहले हम लोग ये प्रॉब्लम देखेंगे जिसको ऑयलर ने डिजाइन किया था। इसमें बेसिकली हमें क्या करना है, हमें पॉलीगॉन दिया होगा जिसमें साइड है एन प्लस टू, ओके। अब यहाँ पे एन प्लस टू का क्या मतलब है बता दो, जैसे एन इक्वल्स टू है वन, तो वन प्लस टू कितना हुआ? थ्री। तो मेरे पास थ्री साइड्स होंगे और वो जो पॉलीगॉन होगा उसको इस तरह कट करना है कि उसमें हमें ट्रायंगल्स बनाने हैं। तो यहाँ पर मैं एक डायग्राम के जरिए आपको दिखाता हूँ, सी दिस डायग्राम। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, जैसे ये वाला अगर डायग्राम हम लोग देखें, so let me change the colour, colour ये वाला, तो इसमें एन इक्वल्स टू है वन, ओके। तो अगर यहाँ पे मैं वन पुट करूँ तो वन प्लस टू कितना होगा? थ्री।
Three sides.
तो तीन साइड्स है, अब तीन साइड्स में तो खुद ही वो ट्रायंगल हो गया, राइट। अब मैं अगर एन टू पुट करूँ तो कितने साइड्स होंगे? चार। तो ये क्या बनेगा? ये ऐसा कुछ रेक्टेंगल बनेगा।
Square.
अब स्क्वायर बनाओ, कुछ भी बनाओ, कोई मतलब नहीं, चार साइड होनी चाहिए, ठीक है। तो उसको मैं इस तरह कट कर सकता हूँ, ऐसे दो ट्रायंगल बन सकते हैं, या इस तरह कट करूँ तो ऐसे दो ट्रायंगल बनेंगे।
हम्म।
तो कितने तरीके हैं?
दो।
दो तरीके, राइट। फिर अगर मैं यहाँ पर मेरे पास एन की वैल्यू मैं थ्री पुट करूँ तो थ्री प्लस टू क्या होगा? फाइव। तो पेंटागॉन, तो यहाँ पे देखो पेंटागॉन बनाया गया। तो कितने तरीके से मैं ट्रायंगल बना सकता हूँ उसमें? तो देखो इस तरह से कट करूंगा तो तीन ट्रायंगल इसमें बन रहा है, इस तरह से कट कर सकता हूँ, समझ रहे हो? तो टोटल कितने तरीके हैं? पांच। इसी तरह अगर मेरे पास हेक्सागोन, अगर मैं एन फोर पुट करूँ तो ऐसे फोर्टीन तरीके हैं। तो फिर से देखो sequence one two five fourteen. अब अगर हम लोग सोचे कि क्यों ये फॉलो हो रहा है, तो इसको हम बाइनरी ट्री के प्रॉब्लम से रिलेट कर सकते हैं। कैसे? अगर ये हेक्सागोन में, ये जो सॉरी हेक्सागोन है, ये जो पॉलीगॉन मैंने बनाया है, इसके जो भी ट्रायंगल्स बन रहे हैं उनके सेंटर को पॉइंट करो, ठीक है, मीडियन को, और फिर उन्हें ज्वाइन कर दो। तो आपको पता चलेगा कि ये जो स्ट्रक्चर बन रहा है ये एक्चुअली में बाइनरी ट्रीज है विद टू नोड्स, राइट। मतलब अगर दो ट्रायंगल पॉसिबल थे तो उनके सेंटर को अगर मैंने ज्वाइन किया तो मुझे दो स्ट्रक्चर मिले इस तरह के, और ये दोनों वही स्ट्रक्चर है जो भी हमने देखे विद टू नोड्स, राइट। मतलब जितने ये ट्रायंगल पॉसिबल है उतने ही पॉसिबल बाइनरी स्ट्रक्चर्स हैं। मतलब दोनों प्रॉब्लम मैप हो गए एक दूसरे में, राइट। अब देखो इसमें देखो ये, ये और ये है ना, तो लेफ्ट एंड देन राइट, तो देखो ये ऐसा कुछ बनेगा बाइनरी स्ट्रक्चर। ये वाला प्रॉब्लम देखो, सॉरी ये right and then right है, यस, और ये कैसा होगा?
Right right.
Left and then right, correct.
Right. Hmm.
ये देखो कैसा होगा, ऐसे।
Hmm.
तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो पॉलीगॉन है इसमें जो ट्रायंगल्स हम बना रहे हैं, इनके जब मीडियन को ज्वाइन कर रहे हैं या सेंटर बोल दो, तो उससे जो स्ट्रक्चर बन रहा है वो बाइनरी ट्रीज है। जितने बाइनरी ट्रीज पर है उतने ही तो ट्रायंगल्स पॉसिबल है। तो दोनों प्रॉब्लम मैप हो गए एक दूसरे से।
Hmm.
तो इस तरह दोस्तों ये जो मेथड है इसका नाम है bijection method, one to one mapping. ये काउंटिंग में आपको बहुत हेल्प करता है किसी प्रॉब्लम को आसान बनाने के लिए। तो ऐसे कई सारे एग्जाम्पल हमने ऑलरेडी जनरेटिंग फंक्शन और रिकरेंस रिलेशन में कवर किए हैं वन टू वन मैपिंग से, आप उस वीडियो को देख सकते हैं जो Catalan number से रिलेटेड नहीं है बट आपको काउंटिंग में काफी ज्यादा मदद करेगा। तो इसी तरह दोस्तों यहाँ पर मैं दो प्रॉब्लम आपको होमवर्क देना चाहूंगा, आप थोड़ा उसके ऊपर सोचिए कि क्यों वो प्रॉब्लम Catalan number से रिलेटेड है। तो प्रॉब्लम है दोस्तों यहाँ पर वो आ, मैं दिखाना चाहूंगा आप सबको।
ये प्रॉब्लम जिसमें मुझे प्लेन रूटेड ट्री फाइंड करना है, इसमें बेसिकली आपको नंबर ऑफ़ एजेस दिया गया होगा, जैसे दो एजेस तीन एजेस उससे आप कितने ट्रीज बना सकते हो। प्लेन ट्री में दोस्तों क्या होता है कि बाइनरी में जैसे दो नोड ही मैक्सिमम आप लगा सकते हो, किसी भी नोड के जो चिल्ड्रन होंगे मैक्सिमम टू हो सकते हैं, यहाँ पर आप कितने भी रख सकते हो। तो देखिएगा, यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल के ज़रिए बताया कि अगर मेरे पास दो एज एजेस हों तो मेरे पास इस तरह के जो है ट्रीज पॉसिबल है। एक मैं ऐसे बना सकता हूँ, एक हम ऐसे बना सकते हैं राइट दो एजेस के साथ करेक्ट तो इसमें बस याद रखना है कि इसके अंदर ऐसे स्क्यूड और ये जो है ये सब सेम है ठीक है? तो इसलिए देखो ये प्लेन एक ही बनाया गया ठीक है? और थ्री एजेस के ज़रिए हम लोग इस तरह का स्ट्रक्चर बना सकते हैं। तो इसमें मैटर क्या कर रहा है? नंबर ऑफ़ चिल्ड्रन अलग अलग है कि नहीं? जैसे अगर ये देखें तो इसमें देखो सबको एक ही है इसमें तो ये दोनों को एक ही माना गया है। ओके सो इस तरह अगर ये प्रॉब्लम को भी देखोगे तो ये भी किसके साथ रिलेटेड है? catalan number के साथ। उसके साथ ही एक और प्रॉब्लम है ये वाला जिसका नाम है टाइलिंग स्टेप्स ठीक है? तो इसके अंदर क्या हो गया कि आपके पास जो है यहाँ पर स्टेयर केसेस है ठीक है? तो अब इनको क्या करना है आपको एक दूसरे के ऊपर अरेंज करना है। सबसे हाइट जो है वो थ्री होनी चाहिए। अब यहाँ पर ये जो एक एक यहाँ पर है ये वन यूनिट है। तो आप देखोगे one two three three unit और कितने यूज़ हुए? तीन यूज़ हुए। तो हाइट भी एन होना चाहिए और नंबर ऑफ़ जो टाइल्स है वो भी कितने होने चाहिए? या स्टेयर केसेस बोल दो कितने होने चाहिए? थ्री एन होने चाहिए। ओके इस केस में थ्री और थ्री है। तो ऐसे कितने बना सकते हैं? तो ये भी प्रॉब्लम catalan number से रिलेटेड है। अगर आपको वो ग्रीडिंग वाला प्रॉब्लम याद होगा जिसमें हम लोग ने diagonal non diagonal diagonal cross नहीं करने चाहिए जो पाथ कैलकुलेट किए थे कहीं ना कहीं आप उसको इसके साथ मैप कर सकते हो। सो, दोस्तों ये था catalan number का in depth analysis I hope आपको बहुत ही दोनों पार्ट्स अच्छे से समझ में आया होगा कि कैसे आप जो है अपने काउंटिंग के प्रॉब्लम्स को जहाँ पर भी आपको यूज़ लगे आई होप इस वीडियो लेक्चर के बाद आप catalan number के कंसेप्ट को वहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। एक ज़्यादा ज़्यादा दोस्तों एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है catalan number की जो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा। अगर आपको याद होगा catalan number का सीक्वेंस मैंने आपको शुरू में बताया था कि catalan number का क्या सीक्वेंस है। अगर उस सीक्वेंस के ज़रिए एक डिटर्मिनेंट बना, बनाया जाए जो यहाँ पर मैंने आप, आपको दिखाना चाहूँगा इसको हैंकल मैट्रिक्स कहते हैं। दोस्तों catalan number का अगर आपको सीक्वेंस याद होगा मैं यहाँ पे लिख के दिखा दूँ आपको क्या था वो। One one two five fourteen forty two one thirty two ठीक है? इस तरह का सीक्वेंस चलते आ रहा था। तो दोस्तों अगर मैं यहाँ पर एन बाई एन का एक स्क्वायर मैट्रिक्स बनाऊँ जैसे यहाँ पर मैंने बनाया हुआ है one one two five okay and then ये आ, एक ये जो लास्ट वाला सॉरी फ़र्स्ट वाला जो है इसको छोड़कर ये जो है तीन इसे लेना है। या अगर मैं एन बाई एन का ले रहा हूँ तो फ़र्स्ट वाला छोड़ के बाकी के एन माइनस वन जो है उसको नीचे लिखना है। फिर अगला जो सीक्वेंस का नंबर है उसे लिख दीजिए। फिर फ़र्स्ट वाला छोड़कर बाकी का जो है उसे लिख दीजिए। फिर अगला जो सीक्वेंस का नंबर है उसे लिख दीजिए। फिर फ़र्स्ट वाला छोड़कर बाकी का लिख दीजिए और अगला जो सीक्वेंस का नंबर है वो लिख दीजिए। इसका अगर हम डिटर्मिनेंट निकालें तो हमेशा वन होता है। ये किसी भी साइज़ के लिए वैलिड है। ये तो मैंने फोर बाय फोर लिया है five by five six by six सबके लिए वैलिड है। तो इसके साथ दोस्तों ये वीडियो को मैं एंड करना चाहूँगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीक और समझेंगे कुछ और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक्स को जो COMPUTER SCIENCE के साथ रिलेटेड है। बहुत बहुत धन्यवाद।